Hello friends, welcome to my channel. आज बात करते हैं बच्चों में होने वाले एक और कॉमन प्रॉब्लम Diarrhoea के बारे में। सबसे पहले समझते हैं कि Diarrhoea किसे कहते हैं। जब भी स्टूल यानी कि पॉटी नॉर्मल से ज़्यादा लूज़ या पानी जैसा हो और अगर ऐसे एपिसोड्स दिन में तीन से ज़्यादा बार हो तो उसे हम लूज़ मोशन यानी कि Diarrhoea कहते हैं। अब ये जानना भी ज़रूरी है कि कौन सी सिचुएशन को Diarrhoea नहीं कहते हैं। न्यू बॉर्न बेबी में फ़र्स्ट दो दिन तक डार्क ग्रीन या ब्लैक कलर की पॉटी होती है, वो काफ़ी स्टिकी जैसी होती है और उसे हम मिकोनियम कहते हैं। तीन से छः दिन तक ग्रीनिश कलर का पानी जैसा स्टूल होता है जिसे ट्रांजिशन स्टूल कहते हैं। तो ये दोनों ही कंडीशन नॉर्मल है। अगर बच्चा अच्छे से दूध पी रहा है, अच्छे से सो रहा है और उसका यूरिन छः से सात बार कर रहा है तो ये नॉर्मल है और इसे, इसमें हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। ब्रेस्ट मिल्क में भी थोड़े लेक्सेटिव्स रहते हैं, इस वजह से पॉटी थोड़ी सी लूज़ होती है। जब बच्चे को हम ब्रेस्ट फीड देते हैं तो या तो फिर दूध पिलाने के तुरंत बाद या तो दूध पीते पीते बच्चा पॉटी कर देता है, तो ऐसे दिन में छः से सात बार पॉटी करता है। ये ये सिचुएशन भी नॉर्मल है क्योंकि जब बच्चा छोटा होता है तो उसकी गट मैच्योर नहीं होती है और जैसे ही दूध अंदर पेट में जाता है, इंटेस्टाइन की मोटिलिटी बढ़ जाती है, वो पेट को खाली करके उसको नेक्स्ट मील के लिए प्रिपेयर करते हैं। तो इस वजह से बच्चा बार बार पॉटी करता है। जैसे ही बच्चा बड़ा होगा, दो से तीन महीने का आ, के बाद गट मैच्योर होगी तो उसके बाद ये एपिसोड्स भी कम हो जाएंगे। अब बात करते हैं कि Diarrhoea के Diarrhoea क्यों होता है, Diarrhoea होने के कारण कौन से कौन से हैं। दो दो साल से कम उम्र के बच्चों में Diarrhoea मोस्टली रोटा वायरस की वजह से होता है। छः महीने के बाद जब बच्चे को दांत आना शुरू होते हैं तो मसूड़ों में ईचिंग होने के कारण वो खिलौने या तो फिर कोई भी हार्ड चीज़ें लेके मुंह में डालता है और उसको चबाता है। इस टाइम अगर वो चीज़ें साफ़ नहीं है तो उस वजह से उसको पेट में इन्फेक्शन हो जाता है और उस वजह से उसको Diarrhoea होता है। कभी-कभी बच्चे मिट्टी में खेलते हैं और उसके बाद हाथ अच्छे से नहीं धोते हैं तो उस वजह से भी उनको बैक्टीरिया और पैरासाइट इन्फेक्शन की वजह से Diarrhoea होते हैं। जो बच्चे माल नरिश है उसमें Diarrhoea के चांसेस बढ़ जाते हैं। बहुत रेयरली कोई फूड एलर्जी की वजह से या तो फिर काउ मिल्क प्रोटीन एलर्जी की वजह से या माल एब्जॉर्प्शन का प्रॉब्लम होने की वजह से भी बार-बार बच्चे को Diarrhoea हो सकता है। अब बात करते हैं कि Diarrhoea हो तब हमें क्या करना चाहिए। जब भी बच्चे को Diarrhoea हो तो ओ आर एस देना बहुत ही ज़रूरी है। O R S medically research करके बनाया गया है जिसमें ग्लूकोज, सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड और सिट्रेट का एक फिक्स अमाउंट होता है। Diarrhoea के दौरान बच्चे में पानी के साथ-साथ इलेक्ट्रोलाइट्स की भी कमी हो जाती है, तो अगर उसको हम सही टाइम पे ट्रीट नहीं करेंगे तो वो डिहाइड्रेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऐसे डिहाइड्रेशन ना हो, इस उससे बचने के लिए हमें बच्चे को ओआरएस देना बहुत ही ज़रूरी है। याद रखिए कि ओआरएस Diarrhoea के एपिसोड्स को कम नहीं करेगा, पर वो Diarrhoea से होने वाले डिहाइड्रेशन से बच्चे को बचाएगा। जब भी आप ओआरएस खरीदते हैं, उस पर W H O O R S लिखा हो, वैसा ही ओआरएस आप लीजिए। टेट्रा पैक वाला ओआरएस हमें नहीं लेना है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स और ग्लूकोज की मात्रा W H O O R S के मुताबिक नहीं होती है। ओआरएस को कैसे बनाना है तो सबसे पहले अपने हाथ साबुन से अच्छी तरह धोने हैं। उसके बाद एक बर्तन में एक लीटर साफ़ पीने वाला पानी लेना है और एक पूरे पैकेट को उस पानी में मिला के अच्छे से हिला के घोल बना देना है। अब उसको कोई एक बॉटल में भर के आप धीरे धीरे बच्चे को हर Diarrhoea के एपिसोड के बाद पिला सकते हैं। याद रखिए कि पूरे एक पैकेट को एक लीटर पानी में मिला के ही बनाना है। ऐसा नहीं करना है कि आपने आधे पैकेट को 500 ml में मिला दिया या एक चम्मच को एक गिलास में मिला दिया। ऐसा करने से सोडियम इम्बैलेंस हो जाएगा, पोटेशियम इम्बैलेंस हो जाएगा और वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो याद रखिए कि हमेशा एक पैकेट को पूरा एक लीटर में मिला के ही बनाना है। Diarrhoea के एपिसोड्स के बाद कितना उसको ओआरएस पिलाना है उसकी भी गाइडलाइंस है। अगर बच्चा दो महीने तक का है तो उसको हर Diarrhoea के बाद पाँच टीस्पून जितना ओआरएस पिला सकते हैं। दो महीने से दो साल की उम्र तक पचास से सौ एम एल वन चौथाई या हाफ ग्लास जितना ओआरएस उसको पिला सकते हैं। दो साल से दस साल तक सौ से दो सौ एम एल जितना ओआरएस पिला सकते हैं और दस साल के ऊपर जितना भी पी सके उतना ओआरएस हम उसको पिला सकते हैं। याद रखिए कि ओआरएस का टेस्ट काफ़ी बच्चों को पसंद नहीं आता है, उसको वॉमिट होती है, तो उसको पूरा कप भर के या ग्लास भर के एक साथ नहीं पिलाना है। उसको धीरे धीरे सिप बाय सिप या तो फिर चम्मच से पिला सकते हैं, तो उससे वॉमिटिंग नहीं होगा। ओआरएस के अलावा और कौन से लिक्विड्स हैं जो हम दे सकते हैं? तो घर का बनाया हुआ नींबू पानी, उसमें थोड़ा सा सॉल्ट और शुगर डाल के हम उसको दे सकते हैं। उसके अलावा नारियल पानी, वेजिटेबल सूप, चावल का पानी या दाल का पानी, उसमें नमक मिला मिला के भी हम उसको दे सकते हैं। खाने की बात करें तो अगर बच्चा ब्रेस्ट फीड कर रहा है तो उसको ब्रेस्ट फीड तो देना ही है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में इम्यूनिटी, ब्रेस्ट मिल्क देने से इम्यूनिटी भी बढ़ती है। नॉर्मली बच्चा जो दूध पी रहा है, जो भी खाना खा रहा है, वो भी हमें उसको देना ही है। कोई कोई पेरेंट्स दूध बंद कर देते हैं, खाना बंद कर देते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। इससे एक तो इम्यूनिटी भी डाउन हो जाएगी, बच्चा डिहाइड्रेट भी हो जाएगा और उसका वज़न भी जल्दी से कम हो जाएगा। तो नॉर्मल रूटीन खाना कंटिन्यू रखना है।
घर का बना हुआ को सारा फ़ूड हम उसको दे सकते हैं, जो इजीली डाइजेस्ट हो जाए, ऐसा खिचड़ी, दलिया, पोहा, उपमा दे सकते हैं। और इन सब में आप थोड़ा सा दही भी डाल सकते हैं, क्योंकि दही वो नेचुरल प्रोबायोटिक्स है और प्रोबायोटिक्स Diarrhoea के एपिसोड्स को कम करता है। फ्रूट्स में आप केला और अनार दे सकते हैं। खाने में कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी है तो ज़्यादा मीठे जूस, फ्रूट जूस नहीं देने हैं। इवन घर का बना हुआ कोई भी फ्रूट जूस भी उसको नहीं देना है। वाटरमेलन, मैंगो, पपाया ऐसे जो ज़्यादा मीठे फ्रूट्स होते हैं उसमें सुक्रोज़ या फ्रुक्टोज़ ऐसी शुगर होती है, उसकी ऑस्मोलैरिटी ज़्यादा होती है और ऐसे फ्रूट्स खाने से Diarrhoea के एपिसोड्स बढ़ जाते हैं। तो ऐसे फ्रूट्स और उसके फ्रूट जूस नहीं देने हैं। कॉफ़ी, चाय, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जैसे कि कोका कोला, माजा, फैंटा, ये सब भी हमें नहीं देना है क्योंकि उससे भी Diarrhoea बढ़ जाता है। बाहर का बना हुआ कोई भी स्पाइसी और ऑयली फूड नहीं देना है। बेकरी आइटम्स भी हमें नहीं देनी है। अब आ, बात करते हैं कि Diarrhoea के दौरान और क्या देना है। तो Diarrhoea के दौरान जिंक सिरप देना बहुत ज़रूरी है। याद रखिए कि प्योर जिंक सिरप देना है, मल्टीविटामिन नहीं देना है। Usually zinc syrup five M L में ट्वेंटी मिलीग्राम जितना अवेलेबल है मार्केट में। कोई भी जिंक सिरप आप खरीद सकते हैं। अगर बच्चा छः महीने से कम उम्र का है तो दस एम जी मतलब कि ढाई एम एल, और अगर छः महीने से ऊपर का है तो पाँच एम एल यानी कि ट्वेंटी एम जी दिन में एक बार देना है और ये सेम सिरप हमें चौदह दिन तक देनी है। जिंक इंटेस्टाइन को हील करता है और Diarrhoea के नेक्स्ट एपिसोड को रोकता है। इसलिए अगर Diarrhoea बीच में ही ठीक हो जाता है तो भी हमें जिंक सिरप का कोर्स चौदह दिन तक ज़रूर से कंप्लीट करना है। Diarrhoea हमेशा ही वायरल इन्फेक्शन से होता है तो उसमें हमें कोई भी एंटीबायोटिक्स देने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली हेल्दी बच्चों में तीन से सात दिन में Diarrhoea ठीक हो ही जाते हैं। ओ आर एस और जिंक के साथ साथ हमें प्रोबायोटिक्स सैशेट भी उसको दे सकते हैं। प्रोबायोटिक्स तीन से पाँच दिन तक हम उसको दे सकते हैं। प्रोबायोटिक्स में एक्चुअली गुड बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे इंटेस्टाइन को हील करते हैं और बैड बैक्टीरिया को इंटेस्टाइन में से वायरस को हटाते हैं और Diarrhoea के एपिसोड्स को कम करते हैं। तो ओ आर एस, जिंक और प्रोबायोटिक्स ये तीन चीज़ें नॉर्मल Diarrhoea के लिए काफ़ी है। Diarrhoea में कुछ डेंजर साइंस भी है जो हमें ध्यान में रखनी है। अगर Diarrhoea दो महीने से छोटी उम्र के बच्चे में हो रहा है तो Diarrhoea किसी सीरियस इन्फेक्शन को इंडिकेट करता है। ऐसे टाइम पे हमें एक दिन भी वेट नहीं करना है और तुरंत डॉक्टर को दिखाना है। अगर लूज़ मोशन के साथ साथ बच्चे को ब्लड में स्टूल पॉटी में ब्लड आ रहा है या तो फिर उसको बहुत ही पेट दर्द हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है, लूज़ मोशन के साथ फीवर आ रहा है, कान में दर्द हो रहा है, कान में से पस आ रहा है, सर्दी खांसी हो रही है, तो ऐसे टाइम पे कोई सीरियस वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, तो डॉक्टर को तुरंत दिखाना है।
डिहाइड्रेशन की भी कुछ साइंस है जो हमें ध्यान में रखनी है। अगर बच्चा बहुत सुस्त हो गया है, अगर उसका यूरिन आउटपुट कम हो गया, मतलब तीन से चार बार ही यूरिन कर रहा है, अगर उसकी आंखें अंदर धंस गई है, अगर उसकी मुंह मुंह उसका ड्राई हो गया है, आंखें ड्राई हो गई है, तो ऐसे टाइम पे बच्चे को डिहाइड्रेशन हो सकता है। अगर आपको कभी भी लगे कि ऐसा कुछ है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट कि Diarrhoea को कैसे रोका जाए। Diarrhoea का most common reason improper hygiene ही है, तो हमेशा हाइजीन मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। टॉयलेट यूज़ करने के बाद हाथ अच्छे से साबुन से धोने चाहिए। खाना बनाने से पहले हाथ अच्छे से धोने चाहिए। बच्चे को खाना खिलाने से पहले अपने और खुद के खुद के और बच्चे के दोनों के हाथ अच्छे से धोने चाहिए साबुन से। खाने को हमेशा साफ़ पानी से बनाना चाहिए, उसको ढक के रखना चाहिए। किचन में कॉकरोच या ऐसे कोई भी की, कीड़े ना हो उसका ध्यान रखना चाहिए। खाना ढक के रखना चाहिए। पानी भी हमेशा साफ़ पीना चाहिए। तो ये सब चीज़ें काफ़ी इफ़ेक्ट करती है Diarrhoea के एपिसोड्स के लिए। जब बच्चे को दांत आते हैं तो वो खिलौने या जो चीज़ें मुंह में डालता है तो उससे अच्छा है आप उसको गाजर, ककड़ी ऐसे सॉलिड फूड उसको दीजिए चबाने के लिए, तो उससे इन्फेक्शन के चांसेस कम हो जाएंगे। टीथर्स, पेसिफायर्स और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बॉटल को हमें अवॉइड करना चाहिए। आप कितना भी वॉश कर ले, बॉटल से इन्फेक्शन तो फैलता ही है, तो इससे अच्छा है कि आप कटोरी स्पून से या तो फिर कप से या तो ग्लास से उसको दूध और पानी पिलाएं। खाना हमेशा ताज़ा बना के ही खाना चाहिए। और अभी रोटा वायरस के लिए वैक्सीन भी अवेलेबल है। रोटा वायरस ड्रॉप्स के फॉर्म में आता है और वो छः six ten and fourteen weeks of age पे हम बच्चे को देते हैं। और काफ़ी सारे स्टेट्स में तो अभी गवर्नमेंट में भी वो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, तो रोटा वायरस का वैक्सीन उसको ज़रूर दिलाना चाहिए। इसके अलावा एमएमआर और टाइफॉइड वैक्सीन्स भी Diarrhoea के एपिसोड्स को प्रिवेंट करने में हेल्प करता है। माल न्यूट्रिशन, जिसका जो भी बच्चे माल नरिश है, जिनका वज़न कम है, उनमें भी Diarrhoea के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो बच्चे को अच्छे से प्रोटीन वाला खाना खिलाना चाहिए जिससे इम्यूनिटी भी बढ़ती है। अगर वज़न सही रहेगा, बच्चा हेल्दी रहेगा तो Diarrhoea कम होगा। ब्रेस्ट मिल्क ज़रूर से देना चाहिए। रिसर्च जितने भी हुए हैं उसमें बताया गया है कि ब्रेस्ट मिल्क देने वाले जिन भी बच्चों को ब्रेस्ट मिल्क दिया गया है उस पर Diarrhoea के एपिसोड कम होते हैं। हम हमारे आसपास की एरिया को और फ्लोर्स को हमेशा क्लीन रखना चाहिए। तो बच तो फ्रेंड्स, अगर आप इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे तो Diarrhoea के एपिसोड्स को हम काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो ये थी कुछ बातें Diarrhoea के बारे में। होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching.